तो नमस्कार दोस्तों, तो आज का टॉपिक है PM Modi Expose. क्यों अयोध्या में इनको वो सीटें नहीं मिल पाई जिनकी ये उम्मीद लगाए बैठे थे? क्यों अयोध्या से ये हार गए? बल्कि वहाँ के लोगों के लिए मोदी सरकार ने क्या कुछ नहीं किया। राम मंदिर बनवा दिया, एयरपोर्ट बनवा दिया, रेलवे स्टेशन बनवा दिया एंड बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें की, लेकिन फिर भी ये अयोध्या से हार गए। तो आइए समझते हैं अयोध्या में किन किन कारणों की वजह से मोदी जी अपना कमल नहीं फहरा पाए। पहला कारण पहला कारण ये हो सकता है कि इलेक्शन से कुछ दिन पहले ही अयोध्या में कई सारे गरीबों के घर तोड़े गए थे। मेरे हिसाब से ये काम मोदी जी को इलेक्शन के बाद करवाना चाहिए ताकि उन गरीबों के वोट तो मिल पाए। पता नहीं मोदी जी ने ऐसा क्यों किया। दूसरा कारण दूसरा कारण हमारा ये भी हो सकता है कि मोदी सरकार में सबसे ज़्यादा पेपर लीक भी हुए हैं। रिसेंटली हमारा नीट का पेपर एंड एसएससी जीडी का पेपर एंड कई सारे पेपर ऐसे हुए हैं जो लीक हो चुके हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो आने वाला समय दूर नहीं है जिस टाइम बच्चे पेपर देना भी छोड़ देंगे। इन्हीं सब कारणों की वजह से मोदी सरकार को 400 के ऊपर सीटें भी नहीं मिली। और रही बात मेरी, कुछ लोगों को लगता है कि मैं केजरीवाल की तरफ हूँ। मैंने उनका नमक खाया है तो कुछ अच्छी वीडियोस तो मैं उनके ऊपर बना सकता हूँ ना। और एलविश यादव ने भी इसका प्रूफ दे ही दिया है।